आज राहूल गांदी का जंदिन है और यहाँ पर केक काट कर उनको जंदिन की बधाई दी जा रहे हैं यह तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं तो यह तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं इस उपलक्ष में यहां PCC में केक काट कर राहूल गांधी को जंदिन की बधाई दी जा रही है तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं कि यहां पर जो कॉंगरेस के कार करता है वो बड़ी संख्यर में यहां पर मौधूर हैं और अलग अलग तरीके से राहूल गांधी का आज जंदिन बनाया जा रहा है और राहूल गांधी के जंदन के मौके पर स्यमशोग गहलोत दिल्ले के दौरे पर है और आज व्याफ़ो गहलोत ने भी राहूल गांधी को जंदन की पधाई ती और PCC में मनाया जा रहा है राहूल गांधी का जंदन तो राहूल गांधी के जंदन के मौके पर जो कॉंग्रेस के कईनेता है जो कार करता है वो मौके पर मौझूद है और केक काट कर राहूल गांधी को जंदन की बधाई ती जा रही है तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं राहूल गांदी आज 49 साल के हो चुके हैं और इस मौके पर राहूल गांदी जब AICC पहुचे तो वहाँ पर राहूल गांदी ने मीडिया से बातचीत की और वहाँ पर मिठाई खिला कर उनका विवादन किया और साथी राहूल गांदी की जो नराज़की चल रही है उसको दूर करने के लिए AICC में सियमर्शो गहलोर मौजूद थे और साथी धरमेंद राठोर और और भी जो कॉंग्रिस के तिकच है वो वहाँ पर मौजूद थे राहूल गांदी की नराज़की को दूर करने के लिए और राहुल गांधी जो है अपना जन्दिन जो है वो बहुत सादगी से मनाएंगे दरअसल जिस तरीके से बिहार में चंकी बुखार की वज़े से बच्चों की मौत हुई है उसके बाद राहुल गांधी जो है अपना जो जन्दिन है वो सादगी से मनाएंगे और कॉंग्रिस कार करताओं की बात करी तो राहूल गांधी से एक रिटन गिफ्ट मांगा है जो कॉंग्रिस कार करता है उन्होंने राहूल गांधी से ये कहा है कि वो रास्टिय अत्यक्षपद से इस्तिफान ना दे